अस्सलामुअलैकुम मेरे अज़ीज़ हमवतनों और तुलबा, कैसे हैं आप लोग? आज हम आपके सामने एक इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आए हैं जिसको हम Liquid Crystals कहते हैं। Liquid Crystal क्या होते हैं, कहाँ अप्लाई होते हैं, इसके हवाले से आज हम बात करेंगे और इसमें से क्वेश्चन कैसे आते हैं बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि Liquid Crystal होते क्या हैं और इसकी हिस्ट्री क्या है, कैसे पता लगा सबसे पहले कि Liquid Crystal भी कोई चीज़ होती है। Liquid Crystal में पहली बात याद रखिएगा, दो चीज़ें, एक लफ्ज़ लिक्विड है, दूसरा क्रिस्टल है। लिक्विड तो बात समझ में आती है, क्रिस्टल लफ्ज़ सॉलिड से आया है, यानी लिक्विड सॉलिड, दूसरे लफ्ज़ों में समझ लें, यानी कि ऐसी स्टेट जिसके अंदर लिक्विड जैसी भी प्रॉपर्टीज़ होती हैं और सॉलिड जैसी भी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, उसको हम Liquid Crystal कहते हैं। अगर हम देखें तो क्रिस्टलाइन जो सॉलिड्स हैं उनकी एक प्रॉपर्टी होती है कि उनके अंदर थ्री डायमेंशनल ओरिएंटेशन होती है पार्टिकल्स की और इनका शार्प मेल्टिंग पॉइंट होता है। और लिक्विड के हवाले से देखें तो लिक्विड के अंदर रैंडम ओरिएंटेशन होती है मॉलिक्यूल्स की। अब ये कैसे पता चला कि इसमें जो चीज़ है वो नज़र तो लिक्विड की तरह आएगी हमें, और लेकिन उसमें जो ओरिएंटेशन है वो क्रिस्टलाइन की तरह होगी। तो उसकी इसको देखने से पहले सबसे पहले हम हिस्ट्री की तरफ चलते हैं। 1888 के अंदर फ्रेडरिक रिंजर एक ऑस्ट्रेलियन बॉटनिस्ट था, यानी केमिस्ट्री वालों से पहले बॉटनी वालों को इसका पता लगा था। उस बॉटनिस्ट ने प्लांट से एक ऑर्गेनिक कंपाउंड एक्सट्रैक्ट किया था, उसका नाम था कोलेस्ट्रॉल बेंजोएट। उस कोलेस्ट्रॉल बेंजोएट को जब वो मेल्ट करता था 145 सेल्सियस जैसे टेम्परेचर पहुंचता तो उसका रंग मिल्की सा हो जाता, उसकी स्टेट जो है मिल्की सी हो जाती, टर्बिड सा लिक्विड बन जाता। लेकिन थोड़ा सा और हीट करता 179 तक तो वो क्लियर हो जाता था। ठीक है जी। और जब वो कूल करता तो यही प्रोसेस होता है, पहले वो टर्बिड होता फिर वो क्रिस्टलाइन फॉर्म के अंदर चेंज हो जाता। अब इसके बारे में साइंटिस्ट जो हैं वो तजस्सुस में पड़ गए कि ये टर्बिडिटी, टर्बिडिटी जो है, ये मिल्की स्टेट जो है, ये क्यों आती है।
फिर बाद में इसकी प्रॉपर्टीज़ देखी गई, उस प्रॉपर्टीज़ से पता चला कि एक ऐसी स्टेट है जिसमें लिक्विड की प्रॉपर्टीज़ भी हैं और सॉलिड की प्रॉपर्टीज़ भी हैं। तो जो Liquid Crystals होते हैं इनमें लिक्विड की प्रॉपर्टीज़ कौन सी हो सकती हैं? सरफेस टेंशन है, विस्कोसिटी है, और इसमें सॉलिड की प्रॉपर्टीज़ कौन सी होती हैं? इसमें ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, इसमें थ्री डायमेंशनल ओरिएंटेशन भी थी, पार्टिकल्स या मालिक्यूल्स जो थे वो वेल ऑर्डर्ड पैटर्न में अरेंज भी थे, यानी दोनों की प्रॉपर्टीज़ भी थी। ठीक है जी। तो लिक्विड क्रिस्टलाइन स्टेट एक ऐसी स्टेट है जो इन बिटवीन है लिक्विड्स के और सॉलिड के। ये दूसरे लफ्ज़ों में कह सकते हैं कि बिटवीन टू टेम्परेचर के दरमियान एग्जिस्ट करती है, बिटवीन टू टेम्परेचर एग्जिस्ट करती है, मेल्टिंग टेम्परेचर और क्लियरिंग टेम्परेचर। क्लियरिंग टेम्परेचर यानी कि वो टेम्परेचर होता है जिस पे वो लिक्विड स्टेट में चेंज होती है, मेल्टिंग जिसमें सॉलिड से नेक्स्ट स्टेट में कोई फेस चेंज होती है। जैसे क्रिस्टलाइन सॉलिड है, क्रिस्टलाइन सॉलिड को हीट करेंगे या मेल्ट करेंगे तो जो स्टेट बनेगी वो टर्बिड सी स्टेट बनेगी, वो turbid state basically liquid crystal state होती है। और इसके बाद और हीट करेंगे तो वो क्लियर हो जाता है लिक्विड, तो ऐसे टेम्परेचर जिस पे वो क्लियर हो जाएगा उसको क्लियरिंग टेम्परेचर कह देंगे। तो यहाँ पे लफ्ज़ क्लियरिंग टेम्परेचर आएगा, यहाँ पे लफ्ज़ मेल्टिंग टेम्परेचर आएगा। तो मेल्टिंग टेम्परेचर और क्लियरिंग टेम्परेचर के दरमियान में जो स्टेट आती है उसको हम Liquid Crystal कहते हैं। क्रिस्टलाइन सॉलिड आमतौर पे आइसोट्रोपिक भी हो सकते हैं, एन आइसोट्रोपिक भी हो सकते हैं, लेकिन जो Liquid Crystal हैं ऑलवेज एन आइसोट्रोपिक होते हैं। यानी एनाइसोट्रोपी एक ऐसी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती है जो डिपेंड करती है डायरेक्शन पे, यानी डायरेक्शन चेंज करेंगे तो फिजिकल प्रॉपर्टी चेंज हो जाएंगी। तो इसमें क्रिस्टलाइन सॉलिड्स जो हैं वो आइसोट्रोपिक एनाइसोट्रोपिक दोनों ही हो सकते हैं, लेकिन Liquid Crystal जो हैं ये जो हैं हमेशा इनकी फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो डायरेक्शन पे डिपेंड करेंगी। डायरेक्शन चेंज होने से उनकी फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ चेंज हो जाएंगी। ये नेक्स्ट सॉलिड चैप्टर जब डिस्कस करेंगे तो तब ज़्यादा ये कंसेप्ट क्लियर हो जाता है कि एनाइसोट्रोपिक प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। अच्छा जी, प्रॉपर्टीज़ ऑफ Liquid Crystal के हवाले से अगर बात करें, दो substances which make the liquid crystals are often composed of long rod like molecules. इसमें मालिक्यूल्स तो होते हैं, वेल ऑर्डर पैटर्न में भी रेंज होते हैं, लेकिन मालिक्यूल होते कैसे हैं? तो रॉड लाइक होते हैं। In the normal liquid phase these molecules are oriented in random direction. Definitely जो लिक्विड फेस होती है उसमें ये मालिक्यूल जो है रैंडमली ओरिएंटेड होते हैं, लेकिन इन लिक्विड क्रिस्टलाइन फेस के अंदर वो मालिक्यूल जो हैं कुछ ना कुछ उसके अंदर आर्डर होता है, कुछ ना कुछ वेल पैटर्न अरेंजमेंट होती है। Depending upon the nature of order ordering liquid crystals, उसके अंदर मालिक्यूल्स की जो ओरिएंटेशन है जब वो देखी गई तो उसकी बुनियाद पे क्रिस्टलाइन Liquid Crystals की तीन डिविजन्स बनाई गई, nematic liquid crystal, smectic liquid crystals और कोलेस्ट्रिक Liquid Crystals। ठीक है जी, तीन डिविजन्स होती हैं, याद रखिएगा। पेपर में समटाइम्स इसकी पूछ लिया जाता है, समटाइम एमसीक्यूज में आ सकता है ये बात। Properties of liquid crystals are intermediate between those crystals and isotropic liquids. Definite liquid isotropics होते हैं। They have a fluidity, fluidity of liquids. ये फ्लूइड की तरह, लिक्विड की तरह तो बहते हैं, फ्लूइडिटी का उसका बहाव लिक्विड की तरह बहते हैं, लेकिन ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज़ जो हैं इनकी क्रिस्टल्स, क्रिस्टलाइन सॉलिड जैसी होती हैं। ठीक है जी, ये तो प्रॉपर्टीज़ होगी, यानी कि ऐसी स्टेट होती है जो लिक्विड और क्रिस्टलाइन सॉलिड्स के इन बिटवीन एग्जिस्ट करती है। अच्छा जी, इन तमाम प्रॉपर्टीज़ को देखते हुए फिर इनको कुछ यूज़ में लाया गया। इनके यूजेस बड़े इंटरेस्टिंग हैं। इनको मेडिकल में भी इस्तेमाल किया जाता है, इलेक्ट्रॉनिक्स में भी इस्तेमाल किया जाता है। Due to the remarkable optical electrical properties की वजह से crystalline solids, liquid crystals have many practical applications, many organic compounds, biological tissues. बहुत ज़्यादा Liquid Crystals के टाइप जो हैं वो डिस्कवर हुई और बाद में सिंथेसाइज भी किए गए Liquid Crystals, और उनकी यूनिक प्रॉपर्टीज़ की बुनियाद पे इन पे बड़ा काम होने लगा। अभी काम होता है इन पे, लेकिन अब जो टेक्नोलॉजी है वो Liquid Crystal से निकल रही है। अब एक नई फील्ड एलईडी की तरफ आ रही है, डायोड्स की तरफ, लाइट एमिटिंग डायोड्स की तरफ mostly. Some of their important uses जो हैं वो हम यहाँ डिस्कस करेंगे। सॉलिड की तरह Liquid Crystal जो हैं वो लाइट्स को डाइफ्रैक्ट करते हैं मुख्तलिफ डायरेक्शन में। जब लाइट डाइफ्रैक्ट होती है तो मुख्तलिफ कलर पैदा करती है। When one of the wavelength of white light is reflected from diffracted from liquid crystals, जब Liquid Crystal से ये डाइफ्रैक्ट होगी लाइट तो मुख्तलिफ कलर प्रोड्यूस करती है। As the temperature changes, distance between the layer of molecules of liquid crystals changes. Liquid crystals के दरमियान में जो ओरिएंटेशंस होती है वो डेफिनेटली ओरिएंटेशन वेल पैटर्न में अरेंज होती है और उन मालिक्यूल्स के दरमियान में इंटरमालिक्यूलर फोर्सेस बहुत कमज़ोर होती हैं, ज़्यादा स्ट्रॉन्गर नहीं होती। जैसे लाइट पड़ती है तो लाइट की एनर्जी इतनी होती है कि उन के दरमियान में वो फोर्सेस टूटना शुरू होती हैं, आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर होना शुरू होती हैं, तो उनके दरमियान में डिस्टेंस ज़्यादा होना शुरू हो जाता है। डिस्टेंस ज़्यादा होने की वजह से उनमें मुख्तलिफ कलर प्रोड्यूस होना शुरू हो जाते हैं। तो इसी बुनियाद पे इन्हें LCD में इस्तेमाल करवाया जाता है। Liquid Crystal डिस्प्ले जैसे हो गया, हम जितनी स्क्रीन देखते हैं LCD की, उसके अंदर Liquid Crystal मौजूद होते हैं। और दूसरी इसी बुनियाद को मद्देनज़र रखते हुए कि ये लाइट को भी महसूस कर लेते हैं, लाइट को भी डिटेक्ट कर रहे होते हैं, तो इसी वजह से इनको टेम्परेचर सेंसर के तौर पे भी इस्तेमाल करवाया जाता है। Liquid Crystal जो है are used.
To the points of potential to find the points of potential failure in electrical circuits. Electrical circuits जो हैं वो डेफिनेटली हमें पता है कि किसी वायर के अंदर से जो करंट गुजरता है वो इलेक्ट्रॉन के फ़्लो की वजह से होता है। जिस वायर, जहाँ से वायर में से करंट गुजरेगा वहाँ पे टेम्परेचर थोड़ा सा इंक्रीज़ होता है, ज़्यादा होता है। जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा होता है वहाँ Liquid Crystal कलर और होगा। जहाँ पोटेंशियल फेलियर होगा, जहाँ पे करंट नहीं गुजर रहा होगा, तो डेफिनेटली वहाँ पे टेम्परेचर और होगा, वहाँ कलर चेंज और तरह का होगा Liquid Crystal का। तो इससे इसको पोटेंशियल फेलियर फाइंड आउट करने के लिए Liquid Crystals के डिवाइसेस इस्तेमाल होती हैं अभी किस जगह पे सर्किट के अंदर फेलियर आ रहा है। और दूसरा इसको रूम थर्मामीटर के अंदर भी इस्तेमाल होता है कि रूम का टेम्परेचर जैसे ही चेंज होगा तो वैसे वैसे उस Liquid Crystals की जो डिस्प्ले हो रही है उसका कलर भी चेंज होता है। तो इसकी वजह से पता लग जाता है कि टेम्परेचर कम या ज़्यादा हो रहा है रूम का। ये इसके अलावा इसको ना सिर्फ रूम के लिए इस्तेमाल किया जाता है बल्कि मेडिकल में भी इस्तेमाल होता है। स्ट्रिप्स के थर्मामीटर आते हैं जो कि बॉडी टेम्परेचर चेक करने के लिए आमतौर पर मेडिकल ऑफिसर्स यूज़ करते हैं। Liquid crystalline substances are used to locate the veins, arteries, infections and tumours. Liquid crystal जो हैं वो बॉडी के अंदर जो है कहीं पे ट्यूमर्स प्रोड्यूस हो रहा है, कहीं पे इन्फेक्शंस है, आर्टरीज़ हैं के अंदर, वेन्स के अंदर, जो कि आम तौर पे हमें देखा देखने में इतना ज़्यादा क्लियर नज़र नहीं आता, वहाँ पर Liquid Crystal लगाते हैं। वहाँ पे Liquid Crystal जब लगाते हैं तो डेफिनेटली जहाँ पे ट्यूमर होता है, इन्फेक्शन होता है, तो वो बॉडी पार्ट कंपैरेटिवली थोड़ा सा वार्मर होता है सराउंडिंग बॉडी पार्ट के मुकाबले में, जिसकी वजह से Liquid Crystal वहाँ पे अगर जो लगा होगा उसका कलर और तरह का होता है, वो चेंज होना शुरू हो जाता है। तो इसकी वजह से पता लग जाता है कि यहाँ पे कहीं पे इन्फेक्शंस है या ट्यूमर्स है। स्पेशलिस्ट जो है इस टेक्निक को स्किन थर्मोग्राफी के लिए इस्तेमाल करवाते हैं to detect the blockage in veins and arteries. When layer of liquid crystal is painted on the surface of breast, the tumor shows up a hot area which is colored blue. This is, uh, this technique has been successful early diagnosis of breast cancer. In किस कहीं भी ब्रेस्ट कैंसर के अलावा कहीं भी कैंसर की अर्ली डायग्नोसिस जो है वो जिसका ताल्लुक हमारे डर्मेट्स से है, स्किन के साथ है, तो उसको फाइंड आउट करने के लिए एक बेहतरीन टेक्निक रही है। आप देख भी सकते हैं यहाँ पे आम तौर पे थर्मामीटर जो है जो स्ट्रिप्स की फॉर्म में आते हैं Liquid Crystal वाले, कि जब 37 आम नॉर्मल टेम्परेचर होता है हमारी बॉडी का तो उसका कलर जो है वो डार्क सा ब्लू होता है। और टेम्परेचर अगर बढ़ना शुरू हो जाएगा हमारी बॉडी का, जैसे हमें बुखार होता है तो फिर इसका कलर चेंज होना शुरू हो जाता है। अगर हमें बुखार होता है ना, आमतौर पर 39 नॉर्मल रूम टेम्परे हमारा बॉडी टेम्परेचर है, अगर हमें हल्का सा भी बुखार है तो जो कलर है वो लाइट ब्लू हो जाएगा। तो इससे पता लग जाता है कि हमारा टेम्परेचर जो है वो हमारी बॉडी का बढ़ा हुआ है। इसी तरह यही बात जो हमने कही कि कहीं पे हमें पेन है, हमें बैकबोन का मसला है, वहाँ पे तकलीफ़ है, इन्फेक्शन है या इंटरनल इंजरी है, तो पूरे के बॉडी के ऊपर देखें Liquid Crystal लगाया हुआ है। और जहाँ पे ब्लैक है, इसका मतलब ये जहाँ पे रेड और ब्लैक है तो ये शो कर रहा है कि यहाँ पे इंजरी है, इंटरनल इन्फेक्शंस है। जो आपको ये ग्रीन या ब्लू कलर नज़र आ रहा है ये नॉर्मल स्टेट है, ठीक है जी, यहाँ पे कोई इंजरी नहीं है। यहाँ पे और जहाँ पे थोड़ा सा रेड है और जहाँ पे ये ये ब्लैकिश और रेडिश ब्लैक सा कलर है, तो इसका मतलब ये इस जगह पे कहीं पे इंटरनल इंजरी या इन्फेक्शन मौजूद होता है। अच्छा जी, Liquid Crystal और कहाँ पे इस्तेमाल हो सकता है जी? इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस में इस्तेमाल, डिजिटल वॉचेज़ में इस्तेमाल होता है। डिजिटल वॉचेज़ डेफिनेटली जो हम पहनते हैं कलर्ड जिसमें नज़र आती हैं हमें घड़ियाँ, कैलकुलेटर कलर्ड जो हैं, लैपटॉप, कंप्यूटर, अब तो सारी LCD में इस्तेमाल होती हैं, हर जगह ही Liquid Crystal डिस्प्ले इस्तेमाल हो रहे हैं। These devices operate due to the fact that temperature, pressure and electromagnetic fields easily affect the weak bonds. इस कहने का मतलब यह है Liquid Crystals के अंदर जो बॉन्डिंग होती है वो कमज़ोर होती है, वो टेम्परेचर को भी महसूस कर सकती है, वो थोड़ा सा प्रेशर अप्लाई करें वो भी तब भी फील करती है। या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस हैं वो भी अगर उन पर पड़ रही हों, उन पर फाल हो रही हों, तो उनको भी महसूस करते हैं Liquid Crystal, जिसकी वजह से उनका कलर चेंज होना शुरू हो जाता है। और इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उनको LCD के अंदर इस्तेमाल करवाया जाता है। क्रोमेटोग्राफी के अंदर इनको सॉल्वेंट के तौर पे इस्तेमाल करवाया जाता है। ओसिलियोग्राफ के अंदर टीवी डिस्प्ले, नॉर्मल हम टीवी तो मोस्टली घरों में जो है वो LCD ही होती है, अब एलईडी भी आना शुरू हो गई हैं मार्केट्स के अंदर, ठीक है। एलईडी का फिनोमिना और है। अच्छा जी, अब देखें ओसिलियोग्राफ का अगर किसी ने नाम नाम सुना हो, that is the oscillograph. Oscillograph medical में आमतौर पर इस्तेमाल होता है। इसके अंदर मुख्तलिफ कलर की फ्लक्चुएशन शो हो रही होती हैं। अपने हॉस्पिटल्स के अंदर ओसिलियोग्राफ देखे होंगे। और ये LCD तो तकरीबन तमाम नहीं देखी है, ये Liquid Crystal के ही कमालात हैं। अच्छा, एक और बड़ा इंटरेस्टिंग यूज़ है Liquid Crystal का, इसके Mood rings भी बनते हैं। Mood rings मतलब अगर पहने हम तो इनका ना Liquid Crystals में होता है, Liquid Crystal की वजह का कलर चेंज होने की वजह से हमारे मूड का पता लग जाता है। अगर ब्लैक कलर हो गया है तो हम स्ट्रेस हैं, इसका मतलब ये है, अगर हम पहनी हुई है। अच्छा, अगर इसका येलो कलर है तो नर्वस है। आमतौर पे light blue colour normal mood को रिप्रेजेंट करती है, जैसे देखिए light blue colour normal situation है। और रिलैक्स्ड और बहुत रिलैक्स्ड मेंटली तौर पे हो, थोड़ा सा डार्क ब्लू हो जाता है। और और ज़्यादा पुरसकून हालत में हो तो डार्क ब्लू कलर यानी ब्लूइश कलर जो है ये आमतौर पे नॉर्मल रिलैक्स या काम पोजीशन को बता रहा होता है हमें, ठीक है जी। अगर इसका पर्पल कलर हो जाए तो ये हम कहते हैं जी ये हैप्पी कंडीशन है, ठीक है जी। उम्मीद है आपको ये इंटरेस्टिंग application बहुत अच्छी लगी होगी। आपको ये कैसी लगी हमारी एप्लीकेशंस Mood rings वाली, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और।
कईयों को पहली दफ़ा पता लगा होगा Mood rings को। अगर आपको कहीं मार्केट से मिलें तो उन्हें ख़रीदें और पहनें और इंजॉय करें अपनी ज़िंदगी को। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।